Welcome friends in healths rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे साँस लेने में तकलीफ के बारे में। मतलब हम बात करेंगे Difficulty in breathing, मतलब साँस लेने में आपको परेशानी हो रही है। यदि हम बात करें साँस लेने में तकलीफ क्यों होती है, इसके 10 कारण क्या होते हैं, तो सबसे पहला जो कारण होता है फेफड़ों का इन्फेक्शन। इसके ऊपर मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ कि फेफड़ों के इन्फेक्शन के बारे में। तो फेफड़ों में इन्फेक्शन होने के 10 कारण क्या होते हैं, तो सबसे पहला जो कारण होता है वायरस। इसके लिए 5 मुख्यतः वायरस होते हैं जो जिम्मेदार होते हैं। उसके अलावा 4 बैक्टीरियाज होते हैं और एक जो होता है फंजाई होता है। वो कौन-कौन से वायरस होते हैं जो फेफड़ों में इन्फेक्शन फैलाते हैं, जैसे कि कोरोना वायरस, इन्फ्लुएंजा वायरस जिसकी वजह से नॉर्मल सर्दी जुकाम खांसी होता है, राइनो वायरस, उसके अलावा पैरा इन्फ्लुएंजा या एडिनो वायरस। उसके अलावा कुछ बैक्टीरियाज भी होते हैं जो फेफड़ों में इन्फेक्शन फैलाते हैं, जैसे कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जिसकी वजह से टीबी होती है, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया जिसकी वजह से न्यूमोनिया होता है, या माइकोप्लाज्मा न्यूमोनिया या लेजियोनेला न्यूमोनिया जिनकी वजह से न्यूमोनिया की बीमारी होती है। यदि हम बात करें फंगस की, तो एक फंगस भी होता है जैसे कि फंगस एस्परजिलस जो फेफड़ों में इन्फेक्शन फैलाता है। दूसरा कारण होता है ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस क्या होता है? फेफड़ों में सूजन। इसमें क्या होता है, हमारे जो फेफड़े होते हैं उसके अंदर जो, जो हवा ले जाने वाले पाइप होते हैं वो इस तरीके से होते हैं, बट इनमें किसी वजह से क्या होता है, सूजन हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, सांस प्रॉपर नहीं जा पाती है। तीसरा कारण होता है न्यूमोनिया। न्यूमोनिया में क्या होता है कि फेफड़ों के अंदर जो एल्वियोलाई होते हैं उनके अंदर क्या होता है, पस वगैरह फॉर्मेशन हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, व्यक्ति की सांस फूलने लगती है। उसके अलावा एक और मुख्य कारण होता है COPD, chronic obstructive pulmonary disease. इसमें क्या होता है कि जो एल्वियोलाई रीजन होती है उसमें कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, व्यक्ति सांस प्रॉपर नहीं ले पाता है। कुछ अन्य भी कारण होते हैं जैसे कि अस्थमा की बीमारी है, घबराहट की वजह से भी काफ़ी बार लोगों को सांस नहीं आती है। खून की कमी भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि खून जो होता है साँस लेने में मदद करता है। उसके अलावा किसी लोगों को एलर्जीज होती है, ऑक्सीजन जहाँ कम एरिया जैसे होते हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे हम जाते हैं वहाँ ऑक्सीजन कम होती है, या किसी व्यक्ति को हार्ट की बीमारी है, फेफड़ों का कैंसर है, इसकी वजह से भी क्या होता है, साँस लेने में तकलीफ हो सकती है। अब यदि हम बात करें साँस लेने में तकलीफ हो तो क्या करें, तो यदि किसी व्यक्ति को साँस लेने में तकलीफ हो रही है तो वो स्ट्रेट ना खड़े हों, तो मतलब किसी चीज़ के सहारे से खड़े हों और पेट आगे करके इस तरीके से चेयर के सहारे वगैरह से खड़े हों, क्योंकि स्ट्रेट खड़े होंगे तो साँस लेने में परेशानी होगी। उसके अलावा बैठते वक्त भी क्या है कि थोड़ा सा आगे को झुक के बैठें, जिससे क्या होगा, आपके जो फेफड़े हैं उनको ज़्यादा काम नहीं करना पड़ेगा। तीसरा, आप इस तरीके से भी आप बैठ सकते हैं।
उसके अलावा जब आप खड़े हो रहे हैं तो खड़े होने वक्त किसी चीज़ का सहारा ले सकते हैं। जब आपकी सांस वगैरह फूल रही है तो इससे क्या होगा कि जो सांस फूलना होगा आपका बंद हो जाएगा। उसके अलावा आप पंखे वगैरह की भी मदद कर ले सकते हैं कि पंखे में भी आपको जो आर्टिफिशियल जो एयर है वो आपको मिलेगी, जिससे आपकी सांस प्रॉपर हो जाएगी। उसके अलावा आप आर्टिफिशियल जो सांस लेना होता है, जैसे आप नाक से सांस लेकर उसको मुंह से छोड़ के इस तरीके से आप कपालभाति वगैरह भी आप कर सकते हैं। उसके अलावा यदि हम बात करें साँस लेने में तकलीफ होने के 10 शुरुआती लक्षण क्या होते हैं, मतलब आपको कैसे पता चलेगा आपको कोई बीमारी होने वाली है, तो इसमें क्या होगा, शुरुआत में आपको पूरी सांस नहीं आएगी। आप जैसे चलेंगे या कुछ थोड़ा सा हल्का सा दौड़ेंगे आपकी सांस फूलने लगेगी, साँस लेने में घरघराहट आएगी, छाती में दर्द होना, बहुत तेज़ सांस आएगी, कभी बहुत कम आएगी, साँस लेने में आपको कठिनाई लगेगी, उलझन भी महसूस हो सकती है, आपकी जो पल्स रेट है वो बढ़ सकती है, आपकी जो त्वचा है पीला पड़ना या, या नीली दिख सकती है, खासकर आपके जो मुंह के आस-पास में, आपकी साँसें ठंडी हो सकती हैं और आपकी जो मुंह की त्वचा है वो रूखी वगैरह हो सकती है। ये इसके शुरुआती लक्षण होते हैं। अब यदि हम बात करें सांस लेने से बचने के लिए क्या खाएं, मतलब कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके खाने से सांस फूलना बंद होता है, कौन से ऐसे फूड्स हैं जो Breathlessness को रोकते हैं, तो इसके ऊपर मैंने एक पहले भी वीडियो बनाया है कि आप चुकंदर ले सकते हैं, चुकंदर का जूस वगैरह है, चुकंदर को सब्जी में, सलाद में, नील बद्री, ब्लूबेरीज वगैरह आप खा सकते हैं। अलसी है, अलसी को आप इसको वैसे चबा सकते हैं या दूध में ले सकते हैं। उसके अलावा कद्दू, कद्दू के अंदर भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। आ, हल्दी है, प्याज और लहसुन है, फलियां हैं, मटर है। इनके बारे में ज़्यादा जानना हो तो आप मेरा दूसरा वीडियो देख सकते हैं जिसके बारे में डिटेल में मैंने बताया है। उसके अलावा गाजर भी है, जो क्या होता है आपकी सांस में फूलने से रोकेगी तथा आपको lung infection वगैरह से बचाएगी। उसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे अनार है, ग्रीन टी है, दूध है, सेब है, अदरक है, आ, उसके अलावा टमाटर हैं और जैतून का तेल। इनमें क्या ऐसी चीज़ होती है जिनकी वजह से ये जो lung infection को रोकते हैं, सांस प्रॉपर आती है, उसके बारे में आप मेरा वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको पूरी डिटेल इसके बारे में मिलेगी। यदि हम बात करें साँस लेने में तकलीफ हो तो कौन से doctor को दिखाएं, तो उसके लिए आप पल्मोनोलॉजिस्ट जो होते हैं या चेस्ट फिजिशियन, उनको दिखा सकते हैं। उसके अलावा यदि आपके वो शहर में नहीं है तो आप जनरल फिजिशियन या कंसल्टेंट फिजिशियन से भी दिखा सकते हैं, वो पूरा चेक करके फिर आपकी दवाई देंगे। यदि हम बात करें इसमें दवाई कौन सी दी जाती है, तो इसके लिए क्या होता है, ब्रोंकोडायलेटर्स वगैरह दिए जाते हैं। यदि जो होता है ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, अस्थमा की प्रॉब्लम है, आ, तो उसमें ब्रोंकोडायलेटर्स होते हैं जिनको इनहेलर्स बोलते हैं। दूसरी अन्य वजह से इन्फेक्शन वगैरह होगा तो उसके लिए एंटीबायोटिक वगैरह चलेंगी तथा उसका ट्रीटमेंट होगा, या अन्य बीमारी होंगी तो उसका वैसे इलाज होगा। उसके अलावा काफ़ी बार क्या होता है कि आपको आर्टिफिशियल ऑक्सीजन की भी ज़रूरत पड़ सकती है ऑक्सीजन सिलेंडर के ज़रिए। सो दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें और आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। बाकी अन्य जानकारियों के लिए आप मेरा वीडियो दूसरे वीडियो देख सकते हैं। With this, thank you very much for watching Healths Rainbow.